अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले उसे सब्सक्राइब कर लिजे और उसके बाजू में जो बैल आइकन उसे प्रेस कर लिजे ताकि जो हमारे लेटेस वीडियो है वो आप तक असानी से पौश सके हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू टेस्टिंग या मैं हूँ इशा आज का हमारा वीडियो है कुकिंग पे और आज हम बनाएंगे मैगी पकोड़ा यह बहुत ही अच्छे बनते हैं फ्रेंड्स यह बहार से क्रिस्पी और अदर से बहुत ही टेस्टी बनते हैं मैगी के पकोड़े बनाने के लिए हमने दो पैकेट मैगी के लिए हैं तीन टेबल स्पून बेसन लिया है एक टेबल स्पून चावल काटा एक बाउल प्याच लिया है जिसको हमने जॉब कर लिया है तीन हरी मिर्चे लिया है जिसको हमने बारी काट लिया है एक बाउल गा एक चोथाई चमज गरम मसाला पॉडर लेंगे और 200 ml पानी लिया है हमने अब हम मैगी बनाना स्टार्ट करते हैं उसके लिए लेंगे हम एक पैन हमने गैस अन कर लिए अब पैन में हम पानी आड़ करेंगे यह 200 ml पानी है जनरली मैगी बनाते समय हम जितना पानी यूज करते क्योंकि हमें मैगी को ज्यादा गलाना नहीं है सिफ 80 पसंट ही कुछ करना है अब हम इसमें डालेंगे मैगी मसाला और इसे अच्छे से हम बॉइल कर लेंगे यह हमारी मैगी 80 पसंट बॉइल हो चुकी है अब हम कैस की फ्लेम आफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए मैगी हमारी ठंडी हो चुकी है अब हम इसे बॉइल में ट्रांसफर कर लेंगे अब हम इसमें डालेंगे शिम्ला मेंच गाजर हरी मिर्ची प्याज चावल काटा बेसन नमक नमक अब अपने टेस्ट के साब से एड़ करेंगे इसमें लालमिश पॉडर एजवाइन गरम मसाला पॉडर और इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब यह हमारा मिक्षर अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम इसमें थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे ताकि जो हमारा मिक्षर अच्छे से बाइंड हो जाए हमें इसे अच्छे से बाइंड करना है ताकि तेल में जाते वक्त यह फूटे नहीं नितों जो हमारे पकोरे हैं वो पूरे बिखर जाएंगे इसलिए हमें अच्छे से बाइंड करना है हमारा मिक्षर थोड़ा सा स्टिकी ही रहेगा यह हमारा डो तयार हो चुका है अब हम इसके पकोरे बनाएंगे हमने गैस अन कर लिया है और पैन में तेल डाल के तेल को अच्छे से गरम कर लिया है अब हम इसमें अपने पकोरे फ्राय करेंगे पकोरे को फ्राय करने के लिए और हमें इन गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राय करना है और इसे हम बीच बीच में हिलाते रहेंगे तक ही अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएं यह हमारे मैगी के पकोरे फ्राय हो चुके है अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी पकोरों को भी इसी तरह हम फ्राय करेंगे अब हम बच्चे बी पकोरे भी इसीतर फ्राय कर लेते हैं ये बहुत ही अच्छे बनते हैं friends और बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं अब चावल के अटे की जगा कॉन फ्लोर का भी यूज कर सकते हैं और सूजी का भी यूज कर सकते हैं लिए माएं बच्चे वे पकोड़े भी फ्राई हो चुकिए हैं अब हम इसे सभलेंग डेल बढ़ना लोगें गर्मगड़म मैगी के पकोड़े बन की रेडी यह बहुत ही अच्छे बने हैं और बहुत ही ग्रिस्पी बने हैं आप भी इसे जरू ट्राइ करें अगर आपको ही हमारी रेसिपी पसंद आए तो हमारे चनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले थै